कोकोनट पार्क रख दिया है।
कोकोनट पार्क कर या उसका उद्घाटन करने वाले,
नहीं, कोकोनट पार्क तो शुरू से नाम है उसका। ये नया मोहरा ये लोग बन रहे हैं भाजपा के लोग।
ये लोग गलत कर रहे हैं, बदमाशी कर रहे हैं।
ये र्यूमर उड़ रहा है मीडिया के थ्रू।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। बिहार में पार्क के नाम पर हो रही सियासत के बीच बिहार सरकार में वन एवं पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव का बड़ा बयान सामने आया है। बता दें कि बिहार के एक पार्क, राजधानी पटना के एक पार्क जिसका नाम अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर था, उसका नाम अब चेंज करके कोकोनट गार्डन रखा जा रहा है, जिस पर बिहार में खूब राजनीति हो रही है। दरअसल साल 2024 में के लोकसभा चुनाव और 25 के बिहार विधानसभा चुनाव से पहले पक्ष और विपक्ष एक दूसरे पर खूब हमलावर हो रहे हैं। सत्ता पक्ष हो या विपक्ष हो, एक दूसरे पर वार और पलटवार करने का एक मौका नहीं छोड़ रही। अब इसी बीच जहां एक तरफ श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर एक गार्डन का यानी एक पार्क का नाम रखा गया था, जिसे अब बदलकर कोकोनट गार्डन रखा गया है, जिस पर अब बीजेपी को बैठे बिठाए मुद्दा मिल गया है नीतीश सरकार को घेरने का। सुबह सुबह सबसे पहले जब पटना पहुंचते हैं केंद्र गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय, वो भी हमलावर होते हैं, नीतीश कुमार को घेरते नजर आते हैं। फिर बिहार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने भी नीतीश कुमार पर जोरदार हमला बोला। सम्राट चौधरी ने तो ये तक कह दिया कि नीतीश कुमार ढोंगी है, वो पहले दिल्ली पहुंचते हैं और अटल बिहारी वाजपेयी के पुण्यतिथि पर उन्हें श्रद्धांजलि देते हैं और दुनिया को बताते हैं कि उनके अंदर अटल प्रेम है, लेकिन बिहार में उनके नाम पर अगर पार्क रखा जाता है तो उसका नाम चेंज कर देते हैं। तो वहीं अब इन सब के बीच बिहार सरकार के वन एवं पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव ने भी बड़ा बयान दिया। जब उनसे सवाल पूछा गया कि आप पार्कों का उद्घाटन तो कर ही रहे हैं, साथ ही साथ आप पार्कों का नाम भी बदल रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि अरे नाम कब बदला मैंने, उसका नाम तो कोकोनट गार्डन था और कोकोनट गार्डन हुआ, कुछ लोग बीच में आ गए और उसे अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रख दिया, हम कुछ नहीं बदल रहे, जो जिसका नाम था वो नाम वैसे ही रहेगा। तेज प्रताप यादव इस पूरे मामले में क्या कुछ अपनी प्रतिक्रिया देते नजर आ रहे हैं, उनकी तमाम बातों को सुनवाते हैं।
क्या
तेज प्रताप जी, पार्क का आज अनावरण हो रहा है।
पार्क का उद्घाटन कर रहे हैं, जगह जगह बहुत सारे पार्क बने हैं जी।
तो इसमें गड़बड़ क्या है? हमारा काम है पार्क का उद्घाटन करना। वन पर्यावरण मंत्री हैं तो पार्क का उद्घाटन होगा,
एक और अटल बिहारी वाजपेयी का लेकर के विवाद चल रहा है,
अटल पार्क को लेकर के विवाद हो रहा है कि आपने अटल बिहारी वाजपेयी का पार्क का नाम बदल करके कोकोनट पार्क रख दिया है।
कोकोनट पार्क कर या उसका उद्घाटन करने वाले,
नहीं, कोकोनट पार्क तो शुरू से नाम है उसका। ये नया मोहरा ये लोग बन रहे हैं भाजपा के लोग।
ये लोग गलत कर रहे हैं, बदमाशी कर रहे हैं।
ये र्यूमर उड़ रहा है मीडिया के थ्रू कि उसका नाम बदला गया। कोई नाम नहीं बदला गया, कोकोनट पार्क ही है उसका नाम, शुरू से उसका नाम कोकोनट पार्क ही है।
तो क्या उद्घाटन करने जाएंगे वहां?
उद्घाटन।